नमस्कार। थर्ड सेमेस्टर वाले बच्चे परेशान हैं कि उनका पैटर्न कैसा आएगा, किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाएँगे ड्रामा पर। आ, तो बेटा मैं आपने आप जितनी बार मुझे पूछ रहे हैं मैं उतनी बार यूनिवर्सिटी फ़ोन कर रही हूँ, वहाँ कई बार कई लोगों से पूछा, लेकिन अभी कोई सेटिस्फैक्ट्री जवाब मुझे नहीं मिला है। लेकिन निन्यानवे प्रतिशत आपका भी पैटर्न वही होगा जो फ़र्स्ट सेमेस्टर वालों का है। फ़र्स्ट सेमेस्टर वालों का तो कंफर्म है और उस पर मैंने वीडियो भी अपलोड कर दिया उनके पैटर्न पर। तो ये पैटर्न पहले भी यही रहा था, ड्रामा वाला जो पेपर होता था ये आपके अब जब से N E P twenty twenty लागू हुई है तब से थोड़ा सा चेंज ये आ गया कि आपके ड्रामाज अलग हो गए और एक ही पेपर हो गया है ना। तो लेकिन ड्रामा का पेपर तो पहले भी रहा है, ऐसा नहीं है कि कोई ये नई चीज़ आई है। तो ड्रामा में पैटर्न पहले भी यही रहा है और आगे भी यही रहेगा मोस्ट प्रोबेबली। अगर कोई चेंज हुआ तो मैं वीडियो ज़रूर अपलोड करूँगी उस पर, अन्यथा आप इसी को अपना पैटर्न मान के चलिए। क्योंकि जितने लोगों से मैंने बात की है यूनिवर्सिटी में तो सबका यही कहना है कि पैटर्न यही रहेगा। अगर कोई ख़ास बात नहीं होती है, मान लीजिए जैसे कोरोना फिर से फैल रहा है, आगरा तक तो आ ही चुका है और हमारी यूनिवर्सिटी तो आगरा यूनिवर्सिटी थी पहले, अब तो उसका नाम doctor B R Ambedkar university हो गया है और आगरा में अभी नया कोरोना का केस भी डिटेक्ट हुआ है। तो अगर ऐसा नहीं होता, मान लीजिए कुछ ऐसी इमरजेंसी आ जाए तो अलग बात है, नहीं आपका पैटर्न भी यही रहेगा। अब मैं आपको कुछ क्वेश्चंस बता रही हूँ जो कि पहले पूछे जा चुके हैं। 2017 का ये क्वेश्चन पेपर मेरे सामने है, इंग्लिश लिटरेचर का बीए पार्ट सेकंड आप देख ही रहे हैं। तो अब आप भी तो बीए पार्ट सेकंड ही में ही है ना, थर्ड सेमेस्टर है आपका, तो बीए सेकंड ईयर में ही तो है। आ, तो ये पेपर बीए सेकंड ईयर का ही है, पहले भी ये पेपर चलता था, थोड़ा सा बस हेर फेर कर दिया है। एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी में कोई ज़्यादा चेंज नहीं हुआ है, चीज़ें वही हैं, बस थोड़ा इधर उधर कर दिया है। तो ड्रामा पर जो क्वेश्चन पेपर ये आता था, इसमें सेक्शन ए बी सी ये हुआ करते थे, जैसा कि आप यहाँ भी देख रहे हैं 2017 के क्वेश्चन पेपर में। तो सेक्शन ए में यहाँ एक्सप्लेनेशन आता था और ये क्वेश्चंस आते थे। और ये जो क्वेश्चंस हैं यहाँ पर, जैसे आठ क्वेश्चन दे रखे हैं आप देखिए, ये टोटल एट क्वेश्चंस हैं, ठीक है। अब एट में से जैसा कि इंस्ट्रक्शन ऊपर दे रखा है, attempt any five questions from section A, तो आठ में से आपको पाँच करने हैं। अब जो फर्स्ट सेमेस्टर वालों का पैटर्न आया है उसमें उनके लिए टेन क्वेश्चंस हैं और वो या तो very short answer type questions हैं या मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं, और वो टेन क्वेश्चंस उनके कंपलसरी हैं।
तो उनका तो अभी पैटर्न ये है। आपका भी मोस्ट प्रोबेबली ऐसा ही रहेगा, मिलता जुलता रहेगा। और ये लेकिन अब क्योंकि ड्रामा में एक्सप्लेनेशन हमेशा से पूछा जाता रहा है तो आपके लिए भी संभावना ये है कि आपसे एक एक्सप्लेनेशन तो पूछ ही लिया जाए। और एक्सप्लेनेशन करने के लिए ज़रूरी है कि आपने ड्रामा पूरा पढ़ा हो, है ना। अभी आप यहाँ देख रहे हैं कि ओथेलो तो पहले भी रहा था सिलेबस में, आज भी है। ओथेलो तो मतलब रहता ही है सिलेबस में। <clears throat> तो ओथेलो में से देखिए ये यहाँ पर पूछा गया है I will wear my heart upon my sleeve for dues to peek at I am not what I am है ना? मैं वो नहीं हूँ जो मैं दिखता हूँ तो आप उन्हें पहचान ही लिया होगा कि कौन है ओथेलो में कैरेक्टर जो ये कहता है कि मैं वो नहीं हूँ जो मैं दिखता हूँ, है ना? यागो की स्पीच है, आपने पहचान ही ली होगी ये स्पीच तो। तो लेकिन पहचान तो वही लोग पाएँगे जिन्होंने ओथेलो मेरे साथ पूरा पढ़ा है। मैंने तो पूरा अपलोड किया है, अगर आपने नहीं पढ़ा तो ये आपकी गलती है बेटा। पूरा पढ़ लीजिए, क्योंकि एक्सप्लेनेशन आप तभी कर पाएँगे, क्योंकि वहाँ आपको स्पीच भी तो पहचाननी होती है कि किसने बोली है। और ये पूरा ड्रामा अगर आपने डिटेल में पढ़ा है तो आप पहचान लेंगे कि ये यागो की स्पीच है, है ना। <clears throat> तो एक्सप्लेनेशन आने की पॉसिबिलिटी है आपके लिए अभी, लेकिन जैसा मैंने अभी आपको बताया कि पैटर्न उन्होंने क्लियर नहीं किया है यूनिवर्सिटी वालों ने, लेकिन आप तैयार रहिए, आप एक्सप्लेनेशन के लिए भी तैयार रहिए, इसमें शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस के लिए भी तैयार रहिए। अब जैसे यहाँ चॉइस है, ये तीन एक्सप्लेनेशन दिए हुए हैं और नीचे पाँच क्वेश्चंस दिए हुए हैं। अब देखिए ऊपर तीन एक्सप्लेनेशन है और नीचे ये फाइव क्वेश्चंस दे रखे हैं। तो मान लीजिए अगर एक्सप्लेनेशन नहीं कर पाते जो बच्चे, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं, मैंने मैं तो अपलोड करती हूँ लेकिन आप पढ़ते नहीं हैं। अब पूरा ड्रामा अपलोड करूँगी तो दो दो ढाई ढाई घंटे के वीडियो तो होंगे ही। मैं वक्त निकाल कर मेहनत करके वीडियो जब बना सकती हूँ, अपलोड कर सकती हूँ अपना डाटा खर्च करके, तो आप लोग फ्री में पढ़ भी नहीं सकते। मैं फीस नहीं ले रही आपसे, और मैं अपने ड्रामा को, अपने वीडियोस को एनक्रिप्टिव भी नहीं करती, जैसे बहुत लोग करते हैं कि बस वही लोग वीडियो देख पाएँगे जो पैसे देते हैं। तो ऐसा मैंने तो कुछ नहीं कर रखा, मैंने तो आपके लिए फ्री छोड़ रखा है, लेकिन तब भी आप लोग नहीं देखते बेटा। खैर चलिए, ये जो हैं इसमें आठ क्वेश्चंस हैं, तो तीन एक्सप्लेनेशन वाले हैं। तो ये जिन लोगों ने पूरा ड्रामा नहीं पढ़ा वो ये नहीं कर पाएँगे, तो उनके लिए यहाँ चॉइस ये है कि वो इन क्वेश्चंस को कर सकते हैं। अब देखिए, define the term tragi comedy, tragi comedy पर वीडियो अपलोडेड है, सारे टर्म्स पर, ये जितने भी टर्म्स यहाँ पर पूछे गए हैं इन पर वीडियो अपलोडेड हैं और मुझे उम्मीद है आपने देखे होंगे। तो define the term tragi comedy, यानी ट्रेजी कॉमेडी को डिफाइन करना है तो जितना मैंने आपको करवाया है उतना आप इसमें लिख दीजिएगा। Describe briefly the term closet drama यानी संक्षेप में आपको क्लोजेट ड्रामा को डिफाइन करना है, इस पर भी वीडियो अपलोडेड है। What do you mean by expressionist drama expressionist drama से आपका क्या तात्पर्य है? इस पर भी वीडियो अपलोडेड है, जो मैंने जितना आपको लिखवाया है, बताया है, वीडियो में उतना लिख दीजिए। फिर है write in short the significance of epilogue in Saint John अब सेंट जोन तो हमारे यहाँ है नहीं। आ, तो हमारे यहाँ तो आर्म्स एंड द मैन है तो इस तरीके का कुछ question arms and the man पे आ सकता है तो इसको क्वेश्चन को तो हम काट दे रहे हैं क्योंकि सेंट जोन पहले था अब नहीं है। फिर जो अगला क्वेश्चन है वो वे ऑफ़ द वर्ल्ड पर है और उसमें पूछा है comment on the character of Lady Wishfort in Congreve's Way of the World. तो अब वे ऑफ़ द वर्ल्ड तो है नहीं हमारे पास, मान लीजिए वो है ओलिवर गोल्ड स्मिथ का she stoops to कंकर है। अब जैसे इसमें लेडी विशफर्ड का कैरेक्टर स्केच पूछा है, वहाँ हमारे पास जो she stoops to कंकर है, आप पढ़ रहे हैं मेरे साथ, मैं करवा रही हूँ, उसको जल्दी कंप्लीट कराऊँगी। तो उसमें मिसेस हार्ड कैसल का कैरेक्टर आपसे पूछा जा सकता है, मिस हार्ड कैसल का कैरेक्टर आपसे पूछा जा सकता है, जैसे यहाँ लेडी विशफर्ड का पूछा गया। तो वहाँ उनको पढ़ते रहिए, जो वीडियो मैंने अपलोड किए हैं she stoops to कंकर के, और देखते रहिए, नोट करते जाइए कि उनके कैरेक्टर की क्या खासियतें हैं, है ना। मिसेस हार्ड कैसल का कैरेक्टर कैसा है और मिस हार्ड कैसल का कैरेक्टर कैसा है, मेनली उन दोनों का कैरेक्टर पूछा जाता है। फिर हम चलते हैं सेक्शन बी की तरफ। सेक्शन, अच्छा, इसमें क्वेश्चंस जैसे कि यहाँ आपको पाँच करने हैं और वो थ्री मार्क्स के हैं, और बी ए पार्ट वन का जो पैटर्न आया है उनको दस करने हैं और वो दो दो मार्क्स के यानी ट्वेंटी मार्क्स के हैं। तो थोड़ा बहुत इधर हेर फेर हो जाएगा, लेकिन क्वेश्चन पेपर तो आपका ऑलमोस्ट यही है। फिर देखिए सेक्शन बी है, throw light on Othello as a Shakespearean tragedy. तो ओथेलो पर प्रकाश डालिए शेक्सपियरियन त्रासदी के रूप में। तो ये मैंने क्वेश्चन, ये लॉन्ग क्वेश्चन आपको अपलोड किया हुआ है मैंने Othello as a Shakespearean tragedy पर। तो अब यहाँ पर क्योंकि सेक्शन बी में पूछा गया है और सेक्शन बी वाले जो क्वेश्चंस हैं वो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस होते हैं, है ना। यहाँ आपको इसमें से पाँच में से तीन करने हैं, तो ये तीन जो क्वेश्चन है वो पाँच पाँच मार्क्स के हैं। तो ये सेक्शन बी वाले जो क्वेश्चंस होते हैं वो शॉर्ट आंसर टाइप होते हैं। आपको क्या करना है, अब शेक्सपियरियन ट्रेजेडी पर आपने लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन मैंने तैयार कराया है तो आप उसको थोड़ा छोटा करके लिख दीजिए, पूरा मत लिखिए, है ना, मेन मेन चीज़ें उसकी लिख दीजिए।
फिर है which character do you admire most in Shakespeare Othello Shakespeare के ओथेलो में आप किस कैरेक्टर को सबसे ज़्यादा एडमायर करते हैं? मतलब कि कौन सा कैरेक्टर आपको सबसे अच्छा लगता है? अब यहाँ आपके पास बहुत चॉइस है, आप किसी भी कैरेक्टर को लिख सकते हैं। ज़्यादातर लोगों को डेस्डिमोना अच्छी लगती है है ना? तो आप डेस्डिमोना का कैरेक्टर लिख सकते हैं कि हमें डेस्डिमोना अच्छी लगती है और इसलिए अच्छी लगती है, सारे कॉजेज बता दीजिएगा, है ना? कि कितनी अच्छी है, कितनी भोली है, कितनी ईमानदार है है ना? तो वो आप उसको लिख सकते हैं। ओथेलो अच्छा लगता है, ओथेलो लिख दीजिए। और भैया ये आगो अच्छा लगता है। <laughs> खलनायक भी तो खलनायक की भूमिका भी तो अलग ही है। इतनी बड़ी खलनायकी करना भी तो आसान नहीं है। तो आप, आपको जो पसंद हो वो लिख दीजिए। यहाँ तो आपके पास ढेर सारी चॉइस है, मर्ज़ी है आपकी। और आगे के ये वे ऑफ़ द वर्ल्ड पर हैं, क्योंकि अब वे ऑफ़ द वर्ल्ड और आर्म्स एंड द मैन तो हमारे पास सेंट जोन्स तो है नहीं। तो हम इनकी जगह रख के देखते हैं अपने she stoops to कंकर और अपना आर्म्स एंड द मैन हमारे पास है। सेंट जोन भी जी बी शो का है और आर्म्स एंड द मैन भी जी बी शो का है। तो अब जैसे यहाँ क्वेश्चन पूछा है comment on the character of Mirabell in the way of the world अब ऐसे ही हमारे यहाँ मिस हार्ड कैसल का कैरेक्टर है तो ये क्वेश्चन हमारे यहाँ कैसे आएगा? Comment on the character of Miss Hardcastle in She Stoops to Conquer the way of the world की जगह she stoops to कंकर हो जाएगा। Discuss the way of the world as a comedy of manners अब हमारा जो she stoops to कंकर है, आप उसको भी ऐसे ही क्वेश्चन आ जाएगा, उस पर भी discuss She Stoops to Conquer as a comedy है ना? Comment on the theme of Saint John अब यहाँ क्योंकि हमारे पास सेंट जोन की जगह कौन सा है? आर्म्स एंड द मैन है। तो आप इसको क्वेश्चन को ऐसे पढ़िए comment on the theme of Arms and the Man तो ये हुए सेक्शन बी के क्वेश्चंस इनको आपको आधे आधे पेज में ही लिखना है। चाहे तो एक पेज लिख दीजिए, कौन आ, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। वैसे तो वर्ड लिमिट यहाँ दे नहीं रखी। नया जो पैटर्न है उसमें वर्ड लिमिट बता रखी है जो आ, मतलब फ़र्स्ट सेमेस्टर के लिए पैटर्न आया वहाँ तो वर्ड लिमिट दे रखी है। लेकिन जनरली आप आधे पेज से लेकर एक पेज तक का सेक्शन बी वाला क्वेश्चन कर सकते हैं। फिर चलते हैं हम सेक्शन सी की तरफ़। सेक्शन सी में हमेशा लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस होते हैं। और ये देखिए what is comedy comedy क्या है? Describe various aspects of Shakespearean comedy अब शेक्सपियरियन कॉमेडी के विभिन्न पहलू बताइए, उनका वर्णन कीजिए। अब आपके सिलेबस में तो शेक्सपियरियन कॉमेडी तो है नहीं, शेक्सपियरियन ट्रेजेडी है। और मज़े की बात यह है कि ये पेपर जब का है 2017 का, उस वक्त भी सिलेबस में शेक्सपियरियन कॉमेडी नहीं थी, है ना? सिलेबस में तब भी ओथेलो था। तो अब इस लिहाज से तो फिर शेक्सपियरियन कॉमेडी का सवाल पूछा नहीं जाना चाहिए एग्ज़ाम में आपसे। शेक्सपियरियन ट्रेजेडी का ही सवाल पूछा जाना चाहिए। अब लेकिन टाइप्स ऑफ़ ड्रामा तो आपके सिलेबस में है।
टाइप्स ऑफ़ ड्रामा में कॉमेडी आता है है ना? अब उन्होंने क्या किया आपसे कॉमेडी पे सवाल पूछ लिया और शेक्सपियरियन कॉमेडी के भी एस्पेक्ट्स पूछ लिए। अब ये यहाँ इन्होंने गजब समस्या खड़ी कर दी भैया। क्या किया जाए? ये तो मुसीबत हो गई, हमने तो भैया ट्रेजेडी पढ़ी थी और ये कॉमेडी कहाँ से आ गई? अब तो बेचारे बच्चे 2017 में जिन लोगों ने दिया होगा एग्ज़ाम <laughs> वो भी परेशान हुए होंगे क्योंकि सब ट्रेजेडी तैयार करके गए होंगे। सिलेबस में जब शेक्सपियरियन ट्रेजेडी है तो हम भैया कॉमेडी का को तैयार करेंगे। अब लेकिन एग्जामिनर साहब का भी मूड है, उन्होंने अपनी मर्ज़ी से पूछ लिया। तभी तो मैं कहती हूँ एग्जामिनर के मूड का कुछ पता नहीं होता बेटा, अपना पूरा तैयार किया कीजिए आप। और आप जैसे पूछते हैं कि मैम इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बता दीजिए। अब मैं बताओ, कहाँ से बता दूँ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस? अब शेक्सपियरियन कॉमेडी तो मैं बिल्कुल नहीं बताती, क्योंकि भाई जब सिलेबस में ट्रेजेडी है तो मैं कॉमेडी वाला कैसे बताती आपको कि शेक्सपियरियन कॉमेडी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखिए एग्जामिनर का मूड <laughs> मतलब उसकी मर्ज़ी चलती है, वो कुछ भी पूछ ले आपसे। तो अब ये समस्या बड़ी विकट हो जाएगी आपके लिए, तो आपको क्या करेंगे आप ऐसे में? मैंने अपलोड तो कर रखी है Shakespearean comedy as you like it, मैंने अपलोड कर रखी है, लेकिन आपने पढ़ी नहीं होगी क्योंकि आपके सिलेबस में नहीं है। ये गजब समस्या हो गई। तो अब शेक्सपियरियन कॉमेडी पर मैंने काफ़ी कुछ अपलोड कर रखा है, लेकिन आप देख लीजिएगा भैया, पढ़ लीजिएगा अगर आपके पास वक्त हो तो। मेरे बिहाफ पे कोई कमी नहीं है, मैंने तो खूब अपलोड किया है आपके लिए। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। वो पूछ रहा है what do you mean by the term drama of ideas. अब ये तो आपने पढ़ा ही होगा ना, ये तो मैंने अपलोड किया है ड्रामा ऑफ आइडियाज़। इसके लिए कौन जाना जाता है? मेनली जॉर्ज बर्नार्ड शॉ जाना जाता है। अब उसको आपको जितना बताया है वो आप लिख दीजिएगा ड्रामा ऑफ आइडियाज़ के बारे में, और डिस्कस इन डिटेल, ये डिटेल में आपको डिस्कस करना है तो एग्जाम्पल आप दे दीजिएगा। आर्म्स एंड द मैन आपने पढ़ाई है ड्रामा ऑफ आइडियाज़, और उसको एंटी रोमांटिक कॉमेडी वैसे कहा गया, और मैंने एंटी रोमांटिक कॉमेडी पे क्वेश्चन भी अपलोड किया, discuss Arms and the Man as an anti romantic comedy, तो वो क्वेश्चन भी अपने आप में इम्पोर्टेंट है, आना चाहिए। लेकिन मैं भविष्यवाणी तो नहीं कर सकती कि आएगा ही आएगा, लेकिन इम्पोर्टेंट तो है। आ, या फिर ये ड्रामा ऑफ आइडियाज़ इस तरीके से पूछा जा सकता है। फिर है trace the development of poetic drama in twenty century, यानी बीसवीं शताब्दी में पोइटिक ड्रामा के डेवलपमेंट को बताइए। तो पोइटिक ड्रामा पर वीडियो मैंने अपलोड किया है, और मर्डर इन द कैथेड्रल आपके सिलेबस में है, वो पोइटिक ड्रामा है और वो ट्वेंटी सेंचुरी का पोइटिक ड्रामा है, तो थोड़ा सा उससे परिचित होंगे आप। और पोइटिक ड्रामा पर तो मैंने वीडियो अपलोड किया ही है, वो आप लिख दीजिएगा उसके बारे में।
फिर है what is the drama of absurd इस पर भी मैंने वीडियो अपलोड किया है और इस क्वेश्चन को आप आराम से कर सकते हैं। यानी इस question paper में आपको मुझे नहीं लगता कि कुछ भी ऐसा है जो आपको नहीं आता है। यानी जितना करवाया गया है, जितना पूछा गया है, उतना आप मज़े से कर सकते हैं। अगर आपने मेरे सारे वीडियोस देखे हैं, सत्तर वीडियो मैंने अपलोड किए हैं, और अगर वो सत्तर वीडियो आपने देखे हैं ईमानदारी से तो गारंटी तो मेरी तरफ़ से ले लीजिए कि आप अच्छा कर पाएँगे इसमें। What is the drama of absurd तो एब्सर्डिस्ट ड्रामा पे मैंने अपलोड कर ही रखा है, वही आपको लिखना है उतना। Throw light on special features of this form of drama इस प्रकार के ड्रामा की जो खासियतें हैं, उन पर आपको रोशनी डालनी है। तो रोशनी तो आप डाल ही पाएँगे अगर आपने पढ़ा हुआ है, उसके बारे में उस वीडियो को देखा हुआ है तो। एक ये question papers और है, देखिए, मेरे पास 2018 का है। आ, ये BA part second examination 2018 English literature और पेपर ड्रामा का है ये। आ, तो इसमें देखिए यहाँ भी एक्सप्लेनेशन पूछे गए थे है ना? तो ये पहले तीनों एक्सप्लेनेशन है और जैसा कि आप देख रहे हैं आप तभी इनको कर पाएँगे जब आपने ये पढ़ा है इन ड्रामास को पूरी तरीके से पढ़ा है तभी आप एक्सप्लेनेशन अटेम्प्ट कर पाएँगे है ना? क्योंकि भाई किस किसने बोला है ये आप कैसे पहचान पाएँगे अगर आपने पढ़ा ही नहीं है ड्रामा तो? तो ये तीनों क्वेश्चंस आपके लिए एक्सप्लेनेशन के हुए। फिर उसके बाद यहाँ ढेर सारी चॉइस है। देखिए, नौ क्वेश्चन दिए हैं उन्होंने। पिछला जो पेपर था 2017 वाला, उसमें आठ क्वेश्चन थे, यहाँ एक और एक्स्ट्रा दे दिया, है ना? देखिए तो मैं और नीचे करती हूँ कैमरा, है ना? अब आपको दिख रहा होगा, नाइन क्वेश्चंस दे रखे हैं सेक्शन ए में। तो यहाँ फिर वही ढेर सारी चॉइस है और आपको पाँच करने हैं और इसमें भी देखिए ये सारे क्वेश्चंस आप कर पाएँगे। What do you mean by the term drama of ideas फिर वही सवाल आ गया ड्रामा ऑफ़ आइडियाज़ <clears throat> यानी कि आपको जो वीडियो तो खैर है ही उसमें और जॉर्ज बर्नार्ड शॉ इसके लिए जाना जाता है उसके बारे में लिख दीजिएगा। लेकिन इस सेक्शन में बहुत ज़्यादा लिखने की तो ज़रूरत इसलिए नहीं है क्योंकि ये शॉर्ट आंसर टाइप ही हैं क्वेश्चंस। फिर डिफाइन क्लोजेट ड्रामा और ट्रेजी कॉमेडी। अब आपको इन दोनों में से किसी एक को डिफाइन करना है तो क्लोजेट ड्रामा के बारे में लिख दीजिए अगर उसके बारे में जानते हैं तो, या फिर ट्रेजी कॉमेडी के बारे में जानते हैं उसके बारे में लिख दीजिए, और इन सभी पर वीडियो अपलोडेड हैं। What do you mean by drama of the absurd, देखिए ये सवाल फिर आ गया है ना, ड्रामा ऑफ the absurd या थिएटर ऑफ the absurd या एब्सर्डिस्ट ड्रामा, इससे आपका क्या तात्पर्य है, और ये आप आराम से लिख ही पाएँगे, वीडियो अपलोडेड है इस पर। Write in short the significance of the preface in Saint John, तो भाई सेंट जॉन तो हमारे यहाँ है नहीं, आ, हमारे यहाँ तो आर्म्स एंड the man है। फिर ये पूछा है write a note on the character sketch of Mrs Fennell, तो मिसेस फेनाल की जगह आप मिसेस हार्ड कैसल का तैयार कर लीजिए। Comment on the character of Emilia, तो इस तरीके के कैरेक्टर स्केच पर सवाल पूछे जा सकते हैं आपसे, और इस तरीके से ये टाइप्स ऑफ़ ड्रामा पर। उस वक्त ये जो आपके यूनिट सेकंड, थर्ड और फोर्थ दे रखे हैं, ये नई इंट्रोड्यूस हुई हैं। ये जब का पेपर है ना 2017 और 18 के ये पेपर हैं एनईपी 2020 में आपके लिए जो यूनिट सेकंड, थर्ड और फोर्थ हैं, ये नई इंट्रोड्यूस हुई हैं। तो इन पर सवाल इसलिए यहाँ पर नहीं है, ना तो 2017 के में भी एक भी सवाल था और ना 2018 के में एक भी सवाल है। तो आपको क्या करना है, वो भी तैयार करने हैं। मैंने उन सब पर अलग अलग वीडियो अपलोडेड की हुई हैं, तो उनमें से यहाँ सवाल ज़रूर पूछे जाएँगे। जैसे कि आपका ये है यूनिट सेकंड में एलिमेंट्स ऑफ़ ड्रामा है, ऑथोरियल इंट्रूजन है, कैकोफनी है, सरकमलोक्यूशन, कॉन्फ्लिक्ट, डिक्शन, है ना। इनमें से किसी पर भी यहाँ सवाल पूछा जा सकता है, टिप्पणी या कमेंट लिखने को कहा जा सकता है। यूनिट थर्ड में आपके लिटरेरी टर्म्स हैं ड्रामा के, फ्लैशबैक, फॉइल, फोर शेडोइंग, तो इनमें से किसी पर भी पूछा जा सकता है। यूनिट फोर्थ में आपके लिटरेरी टर्म्स हैं, unity of time, place, action, setting, spoonerism, तो वो सारे टर्म्स भी यहाँ आ सकते हैं। उनमें से किसी पर भी यहाँ सवाल आ सकता है, क्योंकि उस वक्त नहीं थे पुराने वाले सिलेबस में, इसलिए यहाँ कोई सवाल उनमें से नहीं है। लेकिन आप तैयार रहिएगा उन सवालों के लिए भी, ठीक है। अब वैसे ही यहाँ पर ये सेक्शन बी है, जैसे 2017 के में था वैसे ही 2018 के में भी है सेक्शन बी, और यहाँ पर भी attempt any three of the following. और इसमें देखिए पहला क्वेश्चन है, write a note on the importance of the opening scene in Othello. यानी ओथेलो का जो ओपनिंग सीन है, पहला दृश्य है, उस पर, उसकी इम्पोर्टेंस पर प्रकाश डालिए, उस पर एक नोट लिखिए। अब पहला दृश्य आपने पढ़ा है अच्छे से तो आपको याद होगा, क्या याद होगा कि यागो और रोडरिगो की बातचीत हो रही है उसमें, है ना। तो पहला ही सीन यागो का कैरेक्टर हमको दिखा देता है, शुरुआत वहाँ से होती है, है ना। तो बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर क्लियर हो जाती हैं कि हाँ, यहाँ ड्रामा में क्या होने वाला है, है ना। ओथेलो में आगे चल के क्या होगा, हम उसकी खलनायकी से पहले ही सीन में परिचित करा दिए जाते हैं। तो उसकी इम्पोर्टेंस आपको बतानी है। तो देखिए इस तरीके का सवाल भी आपसे पूछा जा सकता है, है ना। आपने सोचा भी नहीं होगा कि ऐसा भी पूछ लिया जाएगा। किसी भी सीन के बारे में आपसे सवाल पूछ लिया जा सकता है, और लेकिन बता तो आप तभी पाएँगे ना। आप मान लीजिए ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछा जाए किसी सीन के बारे में, तो आप तभी कर पाएँगे जब पूरा ड्रामा आपने पढ़ा होगा, है ना। सीन आपने पढ़ा ही नहीं है तो आप कहाँ से कर पाएँगे। शॉर्टकट्स पर मत जाया कीजिए। मैं आपको पढ़ाने में शॉर्टकट नहीं अपनाती हूँ, आप पढ़ने में शॉर्टकट अपना रहे हैं, बताइए आपको। <laughs> तो पूरा डिटेल में पढ़ा कीजिए आप लोग। Attempt a character sketch of Iago, Iago का कैरेक्टर स्केच मैंने अपलोड किया हुआ है, ये आप आराम से लिख सकते हैं। Discuss Othello as a Shakespearean hero, ये भी क्वेश्चन मैंने पूरा अपलोड किया हुआ है, लॉन्ग क्वेश्चन अपलोड किए हुए हैं, ये दोनों लॉन्ग क्वेश्चंस में मैंने अपलोड किए हुए हैं। तो अगर शॉर्ट में आता है तो आप उसको छोटा करके लिख दीजिए, है ना, मेन मेन पॉइंट्स उसके लिख दीजिए, थोड़ा थोड़ा दो दो सेंटेंस करके सेक्शन बी में, क्योंकि ये शॉर्ट आंसर टाइप ही रहेगा क्वेश्चन तो। फिर comment on the title of the play, यानी जो नाटक है उसके टाइटल पर प्रकाश डालिए, टिप्पणी कीजिए। तो अब यहाँ मैंने ये the way of the world काट दिया है क्योंकि हमारे पास आर्म्स एंड द मैन है, या फिर she stoops to कंकर के टाइटल पर भी आ सकता है टाइटल, क्योंकि इनके टाइटल्स बड़े मीनिंगफुल हैं ना। आर्म्स एंड द मैन का टाइटल मीनिंगफुल है, she stoops to कंकर का टाइटल बड़ा मीनिंगफुल है, यानी वो जीतने के लिए झुकती है। She stoops, stoop माने झुकना होता है, कंकर माने जीतना होता है, तो वो जीतने की खातिर झुकती है। तो आपको पूरा बताना है कि ये टाइटल कैसे सुइटेबल है, कैसे वो झुकती है, क्या करती है, वो किसको जीतने की खातिर झुकती है, तो ये आपको पूरा टाइटल डिस्कस करना होगा। अक्सर इन टाइटल्स पर सवाल पूछ लिए जाते हैं, आर्म्स एंड द मैन का टाइटल और she stoops to कंकर का टाइटल, दोनों ही टाइटल्स इंपॉर्टेंट हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, write short notes on any two of the following. इनमें से किसी दो पर शॉर्ट नोट लिखना है। अब यहाँ पर डेस्डिमोना को से तो आप परिचित हैं ही, सेंट जॉन और मिराबेल से आप परिचित नहीं हैं क्योंकि ये आपके सिलेबस में नहीं है, तो इनकी जगह आप वही मिसेस हार्ड कैसल को समझ लीजिए, रैना को समझ लीजिए, है ना, या फिर लूका को समझ लीजिए। तो इन दोनों की जगह मिराबेल और सेंट जॉन की जगह आप उन दोनों को रख लीजिए। तो इस तरीके से भी आपसे सवाल पूछा जा सकता है, शॉर्ट नोट लिखने को भी आ सकता है। फिर हम चलते हैं सेक्शन सी की तरफ। सेक्शन सी क्या कह रहा है, आ, यहाँ पर answer any two of the following questions. तो दो सवालों के जवाब देने हैं और नया जो पैटर्न आया है पार्ट वन का, उसमें भी यही है कि दो सवालों के ही जवाब देने हैं। सेक्शन बी में यहाँ तीन सवाल पूछे गए थे, थोड़ा बहुत इधर हेर फेर हो सकता है लेकिन मेनली यही रहेगा। तो यहाँ दो सवाल हैं, लॉन्ग आंसर टाइप हैं। सेक्शन सी के जो क्वेश्चंस होते हैं वो लॉन्ग आंसर टाइप होते हैं क्योंकि देखिए यहाँ मार्क्स भी ज़्यादा होते हैं, ये दो क्वेश्चंस दस दस नंबर के हैं, तो लॉन्ग आंसर में आपको थोड़ा ज़्यादा लिखना होगा बेटा। आ, तो पहला क्वेश्चन क्या है, what do you mean by tragedy. Tragedy से आपका क्या तात्पर्य है। और describe various aspects of Shakespearean tragedy with special reference to Othello. अब इन्होंने सही सवाल पूछा भाई, 2018 में सही सवाल पूछा, 2017 में तो कॉमेडी पूछ लिया था। आ, तो अब आपको ट्रेजेडी के बारे में बताना है और ट्रेजेडी पे अलग से वीडियो अपलोडेड है, Othello as a Shakespearean tragedy पर भी वीडियो अपलोडेड है, तो आप इस सवाल को तो बहुत अच्छे से कर पाएंगे।
फिर है second question attempt critical appreciation of Saint John आया था, मैंने ये काट दिया सेंट जोन की जगह यहाँ पर आर्म्स एंड द मैन की क्रिटिकल अप्रिसिएशन ऐसे भी पूछा जा सकता है आपसे। अगर मान लीजिए ये सवाल आपसे पूछा गया कि क्रिटिकल अप्रिसिएशन लिखिए आर्म्स एंड द मैन की, तब आप क्या लिखेंगे? तब आपको जो, जैसे मैंने आपको एंटी रोमांटिक कॉमेडी लिखवाया ना Arms and the Man as an anti romantic comedy तो उसमें से एंटी रोमांटिक जो शब्द हैं वो आप कम यूज़ करिएगा। एक तरीके से क्रिटिकल अप्रिसिएशन में भी आपसे वही पूछा गया है, पूछा तो वही गया है, लेकिन वो आपको अब उसके वेरियस एस्पेक्ट्स ये बताने हैं कि क्रिटिकल अप्रिसिएशन में क्या होता है, आपको थोड़ा सा कैरेक्टराइजेशन के बारे में भी बताना होता है, किस तरीके का कैरेक्टर्स उन्होंने इसमें डाले हैं, किस तरीके की लैंग्वेज है, किस तरीके के वहाँ पर डायलॉग्स हैं। तो आपको एक आ, मतलब उस ड्रामा के अलग अलग जो फीचर्स हैं, वेरियस फीचर्स हैं ना, सेलिएंट फीचर्स हैं, वो एक एक करके बताने हैं, है ना। तो थोड़ा सा हेर फेर आपको उसमें करना पड़ेगा क्रिटिकल अप्रिसिएशन अगर आपसे पूछा जाता है, ठीक है। अगला क्या है क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन देखिए, write in detail about the development of the problem play in the twentieth century, यानी प्रॉब्लम प्ले के डेवलपमेंट पर डिटेल में लिखिए। ट्वेंटियथ सेंचुरी में प्रॉब्लम प्ले का जो डेवलपमेंट हुआ है उसके बारे में लिखना है। तो प्रॉब्लम प्ले से जो रिलेटेड हैं वैसे तो वो हैं जॉन गोल्सवर्दी, वो अपने प्रॉब्लम प्ले के लिए जाने जाते हैं, लेकिन प्रॉब्लम प्ले पर मैंने वीडियो अपलोड किया हुआ है और आप इसमें आराम से लिख पाएंगे। फिर है what are the various elements of drama, drama के अलग अलग एलिमेंट्स क्या हैं। देखिए उस वक्त सिलेबस में ये था भी नहीं, जो आपकी सेकंड यूनिट है, आपकी सेकंड यूनिट में एलिमेंट्स ऑफ ड्रामा दिए हुए हैं ना, और सब पर मैंने वीडियो अपलोड किया हुआ है, आपने देखा ही होगा। तो लेकिन देखिए सवाल तब भी पूछ लिया गया, सेक्शन सी में ये सवाल पूछा गया कि what are the various elements of drama. तो अब ऐसा सवाल आपसे भी पूछा जा सकता है सेक्शन सी में। अब यहाँ आपको क्या करना होगा कि वो जो सेक्शन सी के मैंने आपको सारे एलिमेंट्स करवाए हैं ना, याद तो होंगे ना आपको, इसमें authorial intrusion, cacophony, circumlocution, conflict, diction, epilogue, epithet, euphemism, euphony, meta, ये मेलाप्रोपिज्म, मतलब इनको सारे मत लीजिएगा, तो जितने आप ले पाएँ, है ना। ड्रामा के एलिमेंट्स में वैसे पता है आपको प्लॉट, कैरेक्टर, जो अरिस्टोटल ने दे रखा है ना ट्रेजेडी के एलिमेंट्स, मैंने कई जगह आपको कराए हैं, इन एलिमेंट्स को भी ले लीजिएगा, जितने एलिमेंट्स आपको कराए हैं उनको भी लेना है, लेकिन plot, character, diction, thought, spectacle, song, ये अरिस्टोटल ने बताए हैं, मैंने कई बार आपको बताया भी है, ये कराया है मैंने, वीडियो भी अपलोडेड है इस पर, तो उनको भी आप यहाँ इंक्लूड कर दीजिएगा कि जो एलिमेंट्स ऑफ ड्रामा ख़ासकर एलिमेंट्स ऑफ़ ट्रेजेडी एरिस्टोटल ने बताए हैं, वो सिक्स एलिमेंट्स बताए हैं, है ना? Plot character diction thought spectacle song तो ये एरिस्टोटल के अकॉर्डिंग है। उसके अलावा जो मैंने आपको कराए हैं और जो आपके सिलेबस में दे रखे हैं एलिमेंट्स ऑफ़ ड्रामा, उनको आप बता दीजिएगा। क्योंकि ये लॉन्ग क्वेश्चन है, इसमें काफ़ी लिखने की पॉसिबिलिटी है, इसमें आप बहुत सारा लिख सकते हैं। आ, फिर ये जो फिफ्थ क्वेश्चन है डिस्कस तो मैंने विलियम कॉन्ग्रीव काट दिया क्योंकि हमारे सिलेबस में नहीं है एज अ ड्रामेटिस्ट तो इसकी जगह G B Shaw as a dramatist आपसे पूछा जा सकता है या फिर gold Oliver Goldsmith as a dramatist आपसे पूछा जा सकता है है ना? जितने भी आपके में सिलेबस में ड्रामा हैं उनमें से कोई भी किसी भी ड्रामेटिस्ट के बारे में ये सवाल आ सकता है कि डिस्कस फलाने फलाने as a dramatist G B Shaw as a dramatist T S Eliot as a dramatist Shakespeare as a dramatist जो भी ड्रामेटिस्ट आपके सिलेबस में है, उन पर ये सवाल आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है? तो अब आपको एक आइडिया हो गया होगा कि आपको किस तरीके से अपनी तैयारी करनी है और परेशान होने की तो बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। मैं ऑलरेडी आपको इतना सारा करा चुकी हूँ कि अगर वो भी आपने अच्छे से किया है, सेवेंटी से ज़्यादा ही वीडियो मैंने अपलोड किए हैं तो आपके लिए काफ़ी है, सफिशिएंट है उतना। और अभी तो मैं करवा रही हूँ, मैंने बंद तो किया नहीं है थर्ड सेमेस्टर का कराना। और अपने यहाँ तो अभी एग्ज़ाम पहले तो फ़र्स्ट सेमेस्टर का ही होगा, फ़र्स्ट सेमेस्टर वालों का ही पैटर्न भी आया है और पहले उसी पर ज़्यादा एम्फेसिस है क्योंकि उनकी काफ़ी पढ़ाई हो चुकी है, उनके एडमिशन्स बहुत पहले हुए थे। थर्ड सेमेस्टर का तो बाद में ही होगा, तो आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बार बार मैसेज कर रहे हैं तो उससे मुझे पता चल रहा है कि आप लोग कितने परेशान हैं, तो बेटा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग तैयारी कीजिए। ठीक है, मैं अभी आपके लिए और वीडियो अपलोड करूँगी और ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। धन्यवाद।